अगर आप भी कुछ नया ट्राई करने का सोच रहे हैं तो कम मेहनत और कम ऑयल से बना ये टेस्टी सा नाश्ता ज़रूर ट्राई करिएगा। नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका Apni rasoi में। आज हम बनाने जा रहे हैं सूजी और आलू का बिल्कुल नया नाश्ता, जो बच्चों और बड़ों सबको ये बहुत पसंद आएगा। तो चलिए शुरू करते हैं इसे बनाना। यहाँ पे हमने फ्राई पैन को गैस पे चढ़ाया है, दो टेबलस्पून ऑयल ऐड किया है, आधी चम्मच साबुत जीरा ऐड किया है, अदरक लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट, आधी चम्मच ऑर्गेनो, आधी चम्मच चिली फ्लेक्स और आधी चम्मच चाट मसाला। इन सबको हमें 10 सेकेंड सिर्फ चला लेना है और इसके बाद इसमें ऐड करेंगे हम तीन कप पानी। यहाँ पे फ्लेम को हमें लो रखना है क्योंकि मिर्ची पड़ी हुई है और अगर बच्चों के लिए बना रहे हैं ना तो आप मिर्च को स्किप कर सकते हैं। यहाँ पे हम ऐड करेंगे हाफ टेबल स्पून नमक। मिक्स कर लेंगे अच्छे से। जब नमक हमारा अच्छे से मिक्स हो जाएगा फिर इसमें हम ऐड करेंगे एक कप सूजी। सूजी आप मोटे दाने वाली भी ले सकते हैं या फिर महीन वाली भी ले सकते हैं। बहुत ही टेस्टी तभी ये नाश्ता बनेगा। इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, सूजी जो है वो बहुत जल्दी पानी को एब्जॉर्ब कर लेता है। मिक्स करने के बाद दो मिनट इसे हम चला लेंगे। गैस को बंद कर देंगे और इसके बाद फिलिंग को हम एक बड़े से बर्तन में निकाल के ठंडा कर लेंगे। यहाँ पे मैंने चार मीडियम साइज़ के बॉयल आलू लिए हैं, जिन्हें हम ग्रेट कर लेते हैं। और ये देखिए आलू भी हमारा ग्रेट हो गया है। अब इसमें हम ऐड करेंगे धनिया की पत्ती। तो धनिया की पत्ती से बहुत ही टेस्टी होता है snacks, तो एक बार आप ज़रूर ट्राई करिएगा इसे। अच्छे से इसे हम मिक्स कर लेते हैं। तो यहाँ पे चम्मच से मिक्स करना तो मुश्किल लग रहा था, तो हाथों से ही हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। हाथों पे हम थोड़ा सा ऑयल लगाएंगे और इस तरीके का बॉल्स तैयार कर लेंगे। ये देखिए दूसरा बॉल्स भी हम तैयार करते हैं इस तरीके से। और बाइट्स हमें लेनी है बिल्कुल थोड़ी सी, जितनी बड़ी नींबू की साइज होती है ना उतना बड़ा। ऐसे ही हमें सारे snacks को बना लेने हैं, मतलब <laughs> सारे बॉल्स को। अब फ्राई पैन में हम डाल देंगे ऑयल चार से पाँच चम्मच। इसके बाद जब ऑयल हमारा गर्म हो जाएगा तो हम बॉल्स को इसमें ट्रांसफ़र करेंगे और इसे गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। ध्यान रहे फ्रेंड्स, हमें फ्लेम को लो ही रखना है, मतलब लो टू मीडियम, हाई नहीं करना है, वरना snacks ऊपर से तो पक जाएगा, अंदर से कच्चा ही रह जाएगा। इसे हम आराम से उलटते पलटते हुए फ्राई कर लेते हैं। तो snacks हमारा फ्राई हो गया है। अब इसे हम निकाल लेते हैं। ऐसे ही हमें दूसरा बैच भी फ्राई कर लेना है और सारे snacks तैयार कर लेने हैं। अब इसे हम सर्व करते हैं। तो देखा फ्रेंड्स, कम ऑयल में कम मेहनत में हमारा टेस्टी सा स्पाइसी सा नाश्ता बनके रेडी है। मेरे बच्चे हफ्ते में चार दिन इसे ज़रूर बनवाते हैं। आप भी ट्राई करिएगा, बच्चे बहुत खुश होंगे। अगर आज की रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखें। Bye bye.